राज्यसभा के सभापति jagdeepdhankhar के खिलाफ विपक्ष अविश्वास प्रस्ताव लाने की तैयारी कर रहा है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक विपक्ष के करीब सत्तर सांसदों ने इस प्रस्ताव पर हस्ताक्षर कर दिए हैं। इस प्रस्ताव को समाजवादी पार्टी और टीएमसी का भी समर्थन मिला हुआ है। विपक्षी सांसदों ने आरोप लगाया कि सभापति जॉर्ज सोरोस मामले में सत्ता पक्ष को मौका दे रहे हैं। कांग्रेस इस मामले पर अविश्वास प्रस्ताव लाने को तैयार है। कांग्रेस सूत्रों का मानना है कि गौतम अडानी के मसले को कमजोर करने के लिए बीजेपी जॉर्ज सोरोस का मुद्दा उठा रही है। माना जा रहा है कि कल ही सभापति के खिलाफ विपक्ष अविश्वास प्रस्ताव ला सकता है। गौरतलब है कि आज संसद के ऊपरी सदन में सोरोस के मुद्दे पर सत्ता पक्ष ने कांग्रेस को आड़े हाथों लिया। इसी दौरान सदन में सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच गर्मा गर्म बहस भी देखने को मिली। बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने भी कांग्रेस के खिलाफ मोर्चा खोल दिया। राज्यसभा में विपक्षी सांसदों ने सभापति पर सत्ता पक्ष के प्रति पक्षपाती होने का आरोप लगाया है। उनका कहना है कि सभापति अक्सर उनके भाषणों में बाधा डालते हैं, महत्वपूर्ण मुद्दों पर पर्याप्त बहस की अनुमति नहीं देते और विवादास्पद चर्चाओं के दौरान सत्ताधारी दल का पक्ष लेते हैं। इस साल की शुरुआत में भी ऐसी खबरें आई थी कि विपक्ष राज्यसभा के सभापति के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाने पर विचार कर रहा है। संसद के बजट सत्र के दौरान विपक्षी सांसदों ने राज्यसभा में अपने विचार व्यक्त करने के लिए कम होते समय और स्थान पर चिंता जताई। उनका तर्क था कि संसदीय परंपरा के अनुसार विपक्ष के नेता को बोलने के लिए मौका दिया जाना चाहिए। एक प्रमुख विवाद कांग्रेस अध्यक्ष और विपक्ष के नेता मल्लिकार्जुन kharge के भाषणों में बार-बार व्यवधान डालना था, जिसमें कथित तौर पर कई मौकों पर उनका माइक्रोफोन बंद कर दिया गया था। वहीं सोमवार को राज्यसभा में सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच भारी हंगामा हुआ, जिसके कारण उच्च सदन की कार्रवाई तीन बार स्थगित करने के बाद दोपहर करीब तीन बजकर दस मिनट पर पूरे दिन के लिए स्थगित कर दी गई। एनडीए के सदस्य ने कांग्रेस और उसके नेताओं पर विदेशी संगठनों के जरिए देश की सरकार और अर्थव्यवस्था को अस्थिर करने का आरोप लगाया और इस मुद्दे पर चर्चा कराने की मांग की। वहीं कांग्रेस के नेतृत्व में विपक्ष ने अदाणी समूह से जुड़े मुद्दे को उठाते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सरकार के खिलाफ नारेबाजी की। तीन बार के स्थगन के बाद जब सदन की बैठक फिर से शुरू हुई तो विपक्षी सदस्य अदाणी समूह से जुड़ा मुद्दा उठाते हुए प्रधानमंत्री और सरकार के खिलाफ नारेबाजी कर थे। कुछ सदस्य अपनी सीटों से आगे बढ़कर नारेबाजी करते थे, जिससे सदन में माहौल तनावपूर्ण हो गया। इस हंगामे के बीच राज्यसभा के सभापति jagdeepdhankhar ने कहा कि उनके कक्ष में नेता सदन जेपी नड्डा और नेता प्रतिपक्ष मल्लिकार्जुन kharge के साथ बैठक हुई थी, जिसमें कई अन्य वरिष्ठ सदस्य भी मौजूद थे। सभापति ने बताया कि मंगलवार सुबह फिर से इन नेताओं के साथ बैठक होगी। उन्होंने सदस्यों से सदन को सुचारू रूप से चलने देने का आग्रह किया, लेकिन इसके बावजूद हंगामा जारी रहा। आखिर सभापति ने अपराह्न तीन बजकर दस मिनट में राज्यसभा की इस कार्रवाई पूरे दिन के लिए स्थगित कर दी। कांग्रेस सांसद प्रमोद तिवारी ने कहा कि मैं केंद्र सरकार पर आरोप लगा रहा हूं कि उन्होंने सदन को कमजोर किया है। मैंने आज तक नहीं देखा कि प्रश्नकाल में सरकार के सारे लोग खड़े हो जाएं और जवाब न आने दें। मेरा सवाल लगा हुआ था, लेकिन मुझसे सवाल पूछने की इजाजत ही नहीं मिली। अगस्त में मानसून सत्र के दौरान सपा सांसद जया बच्चन और jagdeepdhankhar के बीच तीखी बहस हुई थी। इसके बाद विपक्षी दलों ने jagdeepdhankhar को पद से हटाने के लिए प्रस्ताव लाने की तैयारी की थी, तब सतासी सदस्यों ने प्रस्ताव पर हस्ताक्षर किया था। लेकिन अब एक बार फिर से जब मामला अदाणी से जुड़ा हुआ है और उन सबको लेकर के सवाल जवाब लगातार सत्ता पक्ष से विपक्ष मांग रहा है और जिस तरीके से विपक्ष आरोप लगा रहा है कि उनको बोलने का मौका नहीं दिया जा रहा है, और आज ही कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन kharge ने सभापति पर इस बात का आरोप लगाया कि जब वो अपने मुद्दे पर बोल रहे थे तो उनको बार-बार टोका जा रहा था। अब ऐसे में देखना यह होगा कि जिस तरीके से अविश्वास प्रस्ताव लाने की कवायद की गई है और सत्तर सांसदों ने इस पर हस्ताक्षर भी कर दिए हैं, अब ऐसे में देखना यह होगा कि उपराष्ट्रपति jagdeepdhankhar यानी राज्यसभा के सभापति को लेकर के आगे विपक्ष का क्या रुख होता है और क्या अविश्वास प्रस्ताव के जरिए राज्यसभा के सभापति को विपक्ष हटाने में सफल होता भी है, इतना संख्या बल है क्या? और ऊपर से जब इंडिया गठबंधन में आपस में ही मारामारी चल रही है तो ऐसे में सामंजस्य कैसे बनेगा कि सभी लोग एकजुट होकर के राज्यसभा के सभापति के खिलाफ मतदान करेंगे और जिसके नाते से राज्यसभा के सभापति को पद से हटाया जा सके। Video desk Amar Ujala dot com.
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। आठ मिलियन प्लस सब्सक्राइबर आपके इस भरोसे के लिए बहुत धन्यवाद।